नमस्कार जी, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब खुश हैं, स्वस्थ हैं। और ये हो रहा है टाइम लगभग चार बज रहे हैं। तो सिर में दर्द हो रहा था मेरे, हो तो रहा था सुबह से ही, पर जब तक काम चलता रहा तब तक मैं चलाती रही। सारा काम धाम होता ही है, सुबह को कितना बहुत ज़्यादा काम होता है। और मम्मी है नहीं यहाँ पे, मम्मी सत्संग में गई है सुबह ही सुबह, दो दिन के लिए गई हैं, मैं दो दिन के या तीन दिन के लिए। तो आरू को मैंने खाना खिला दिया था और आयु, मैं बाहर लेट गई थी ऐसे ही चद्दर ओढ़ के, जैसे आयु आया है बोलने लगा, मम्मा क्या हो रहा है? मैं कहा, सिर में दर्द हो रहा है। तो आयु कभी कपड़े चेंज करके कि मैं तो दवाई लेके आ रहा हूँ। तो उसने खाना वाना भी खुद ही लिया मतलब अधिकतर मैं ही देती हूँ उसको खाना। तो नमकीन चावल बनाए थे मैंने और दही थी साथ में तो उसने खुद ही ले लिया, बोलने लगा, मम्मा आप लेटे रहो, मैं खुद कर लूँगा जो करना है मुझे, कपड़े वपड़े चेंज करके। और फिर खाना वाना खा के और ठंड भी लग रही थी, बहुत ज़्यादा ठंड सी लग रही थी। और बस ये देखो आरू, बड़ी क्यूट सी है, ये अपना हेयर बैंड लेके आई, जैसे ये सर दबा रही थी मेरे मेरा। तो जैसे ये बाल हैं तो बाल आगे आए जा रहे थे माथे पे तो ये इसको आया माइंड में कि हेयर बैंड लेके आऊँ तो ये हेयर बैंड लेके आई, लगाया, तब दबा रही है। और ये आयु को बोल रही है, मम्मा के पैर दबा दे, मैं सिर दबा रही हूँ, तू पैर दबा दे। और अच्छा लगता है जब बच्चे केयर करते हैं ऐसे और मन में एक अच्छी सी फीलिंग आती है। तो बस जी, अभी खाना वाना तो खैर खा ही लिया था सबने, पर बर्तन वर्तन हैं जो सब ऐसे ही पड़े हैं। जब दवाई लेके थोड़ा आराम सा होगा तब देखती हूँ मैं, करती हूँ। और घास भी किया था मैंने, क्योंकि पापा जी खाना खा के चले गए थे बरसी लेने के लिए। मम्मी होती तो मम्मी काट आती है, पर पापा जी फिर गए तो इधर घास वास करके लेटी हुई थी तो मैं पहले ही फिर घास भी करना था तो फिर उठी। और इधर ये आयु भी मेरे पास ही लेट गया है। और जी अभी देखो टाइम क्या हो रहा है, सवा पाँच बज रहे हैं शायद। तो अब उठी हूँ मैं, झाड़ू वाड़ू लगानी है, गंदा हो रहा है बहुत, एक तो हवा इतनी चल रही है, कितना ही साफ कर लो तो गंदगी हो ही जाती है। और बच्चे, मैं लेट गई थी तो सो गई थी थोड़ी देर के लिए, तो थोड़ा आराम सा मिला मुझे अब, तो अब उठ गई हूँ। ये नहीं कि पूरा आराम मिल गया मुझे, तो हो रहा है अभी भी हल्का हल्का, मन तो कर नहीं रहा था उठने का, पर क्या करें, मम्मी नहीं है तो काम चल नहीं सकता, चाहे तबीयत कितनी ख़राब हो काम तो करना ही पड़ेगा। तो मैं लगा रही हूँ झाड़ू इधर, और बच्चे गए हैं बाहर खेलने के लिए। और ये लाई थी कपड़े, सुबह कपड़े धोए थे, तो कपड़े तो खैर रोज़ ही धोए जाते हैं, सुबह क्या शाम क्या। और ये आ गए हैं बाहर से खेल वेल के, दोनों की लगी रहती है इनकी।
एक दौड़ेगा तो उसके पीछे दूसरा भी दौड़ जाएगा। तो जी, अब देखती हूँ क्या करती हूँ, और बर्तन पड़े हैं अभी तो बर्तन साफ़ करने हैं, और टाइम भी हो रहा है, फिर दूध का टाइम हो जाएगा छः बजे तक निकाल लेती हूँ दूध। और अभी काम बहुत हैं छोटे मोटे छोटे मोटे मन नहीं कर रहा करने का। तो ये मैंने पर्दे वर्दे से धोए थे, एक इसका जनरेटर का और अंदर टंकी का। तो जी पर्दे वर्दे लगा दिए हैं मैंने और इधर आ गई हूँ मैं किचन में बर्तन साफ़ करने के लिए। और बर्तन भी छोड़ती नहीं मैं, पर क्या करें, मजबूरी है। ये नहीं कि दोपहर के बर्तन ऐसे ही छोड़ देती हूँ आलकस में। और जैसे आयु ने चाय वाय बनाई थी, कुछ में हो गए थे तो काफ़ी सारे बर्तन हो रहे थे। तो लग रही हूँ बस मैं बर्तन साफ़ करने में। और जैसे पापा जी आएँगे जैसे तो उनको भी दूँगी फिर चाय बना के। तो जी बस अब मैं कर रही हूँ मतलब टाइम हो गया है दूध का तो घास नहीं था तो घास करने की है तैयारी अब इनको। बरसी तो खैर है नहीं, आज हरा नहीं है, खाली गोले गोले काटे थे रात में। तो जी बस ये डाल दिया है मैंने घास। और देखो तबीयत चाहे जितनी ख़राब हो, जो काम है वो तो करना ही है। एक बार को आप मतलब अपने आप को वो भी कर सकते हो जब दूसरा कोई करने वाला हो। और होता ऐसा होता ही है, जैसे मतलब कुछ होता है वैसे तो देखो जल्दी से मुझे कुछ होता नहीं है, क्या कहते हैं टच वुड। <laughs> तो बस तो जो होता है तो थोड़ा बहुत होता है तो उसमें तो मैं भी वो नहीं होती, पर ज़्यादा ही हो रहा था तो अब धीरे धीरे आराम हो जाएगा। जब मतलब काम करने लगते हैं तो कुछ मन काम में लग जाता है और ऐसे ही करते रहते हैं कि हाय ये हो रहा, हाय ये हो रहा, तो वो दुख बढ़ता ही जाएगा, घटेगा नहीं। माइंड में यही चलता रहेगा कि ये हो रहा, तो अब मैं काम में लग गई हूँ। तो खैर कुछ मन इधर उधर काम में लगेगा और फिर धीरे धीरे करके ऑटोमेटिकली ठीक हो ही जाएगा। तो जी घास डाल दिया था मैंने और अब कर रही हूँ सानी। कल चोकर है जो, कल की और चोकर की सानी करते हैं। और बच्चे थोड़ी देर पढ़े, थोड़ी देर खेल ले, तो अभी भी खेलने गए हुए हैं। और बस अब निकालने लगी हूँ मैं दूध। और ये इनको बिठा दिया है पढ़ने के लिए, तो अक्सर ऐसा होता ही है इनका, जब मैं दूध निकालती हूँ तो इनको तभी कुछ ना कुछ काम याद आता है। मम्मी और पापा जी इनको कई बार डांटते हैं कि जब दूध निकालते हैं तभी जैसे कुछ पढ़ रहे होते हैं तो बार बार आएँगे पूछने के लिए, मम्मा ये बता दो, वो बता दो। तो बस अभी मैं कह रही हूँ, मैं क्या बाद में बताऊँगी आगे। तो जी निकाल रही हूँ मैं दूध।